मौसले पे खेड देने काली आ राता देना ए परोसा है मेरा रोशिंस बेरे रूने की परोसा है मेरा कोशिंस बेरे रोशिंस बेरे रूने रहते हूं और यह जो चौबएस घंटे गेट खोलने की बात हो रही है यह बहुत जरूरी है कहीं ना कहीं से तो बराबरी शुरू होना जरूरी है ना तो यह एक शुरूरात होएगी हम एक एक्जामपल देंगे सोसाइटी को की बराबरी हर जगह जरूर मतलब रात हो दिन हो रात से डरने की क्या जरूरत है वह भी एक टाइम है किसी ने कोई जरूरत है तो हम बराबर के हिस्ते में वहां पर भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं रात के डिसकेशन्स हो रात में कोई भी वर्किंग हो तो हम रात को भी निकल सकते हैं गनुपर जो रिसर्च स्कॉलर ने इन विश्टिए देवेच कि उनना ते भी किसी तरह दी कोई पबंदी है उना दे टाइमिंग्स भी कुछ तैस उर्दा ताइमिंग या उनना दे कोई पबंदी नहीं है तो उन्हा ते भी बराबर्दी पबंदी रही है पंजाब इनुवस्टी केंपस दे अंदर एक स्ट्रगल तो बाद उन्हाने अलाव कर जता किसी उन्हा देली ते मैं तानों दसना कि उन्हान नूँ ए जिदो आएगा ना एकठा आएगा एदा टुकड़ियां चे नहीं आए ते अगर तुसी प्राक्टिकल फॉर्म वेच देखोगे ता इतो दे रिसर्ट कॉलर्ज नूँ नूँ निया लाओड अ मुंडे ना गाल कर दे मैंने रसो के तुसी बहुत तो ना गाया भी जड़े थ्वाड़े होस्टल टाइमिंग्स में ओ की निया तो आड़े ते कोई अगर अठाड़ा से उपर के लड़कियों की शादे करवा दे जाते है जो सबसे जादा रस्पॉंसबल चीज मानी जाते है घर संभालना तो क्या हमारे पास इतनी समझदारी नहीं होनी चाहिए हमारे अपनी हमारे अपना डिसीजन नहीं होना चाहिए कि हमने कब बाहर जाना और कब रहना है कब कहां पर जाना है क्या कोई और हमें रोकेगा क्या कोई और समझाएगा जब तक हमारे पास अपनी समझदारी नहीं आएगी इस चीज की हमारे पस अपना डिस सिर्फ गार्ड हमारी प्रोटेक्शन कैसे करेंगे, मतलब हमें प्रोटेक्शन लड़कियों को कैसे मिलता है, दूसरी लड़कियों को देखकर, अगर हम कमफर्टेबल कैसे फील करते हैं, हम अगर किसी जगह पर हैं, और लड़कियों को देखकर कमफर्टेबल फील करते हैं, कि किसी बॉडी गार्ड को देख कर और हर लड़की के साथ बार बर सेक्यॉरिटी गार्ड नहीं हो सकता